जय Guruji, प्रणाम Guruji को बहुत बहुत शुक्रिया Guruji, शुक्राना Guruji, जय Guruji. सभी संगत जी को जय Guruji. अ, मैं एक्चुअली, अ, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि Guruji मुझे इतनी जल्दी सत्संग का मौका दे रहे हैं, या मेरे अंदर से आया ये सत्संग करना। और बहुत बहुत शुक्राना Guruji का, बहुत बहुत शुक्राना। तो संगत जी, मैं आपको मेरी जर्नी के बारे में बताना चाहूँगी। मैं Guruji से 2021 में मैंने उन्हें जाना है और एक्चुअल, अ, इंक्लिनेशन और जो बॉन्डिंग है मेरा Guruji के शरण में जब मैं आई हूँ वो अभी अभी है, जनवरी फरवरी 2022 में। तो संगत जी ऐसा हुआ कि मैं जब कॉलेज, अ, में थी, मैं इंटर्नशिप कर रही थी और मेरी एक सीनियर वहाँ से पास आउट हो गई थी। तब वो Guruji के सत्संग या उनकी शादी में Guruji का सत्संग होता था और मैं सोचती थी यार मुझे इन Guruji के बारे में जानना है, ये हैं कौन। और बहुत बार ऐसा होता था कि मेरे सामने Guruji के कई लोग मतलब स्टेटसेस या कभी इंस्टाग्राम पे ऐसा स्टोरी वगैरह मैं देख लेती थी और मुझे लगता था यार ये तो सारे इन्फ्लुएंशियल लोगों के Guruji हैं, मुझे तो इनके बारे में जानना है, ये हैं कौन, कहाँ हैं, पर मैं जानूंगी कैसे। तो संगत जी मैं सब जगह जय Guruji लिखा हुआ देखती थी। तो जो उनका शादी का सत्संग उन्होंने किया उसमें मैंने आधा मंत्र लिखा हुआ देखा था कहीं से, और वो मंत्र और जय Guruji करके मैंने गूगल पे सर्च किया संगत जी, और मुझे Guruji के बारे में बहुत कुछ पता चला, मैंने पूरा पढ़ा उनके बारे में। पर मैं मतलब सोचिए इतनी नादान थी, इतनी दिमाग से कमज़ोर थी कि मुझे लगा कि सब इन्फ्लुएंशियल लोग Guruji को मानते हैं तो मुझे उन्हें मानना चाहिए, जबकि लोगों को इन्फ्लुएंशियल Guruji ने बनाया, ये सब उनकी मेहर है, ये सब उनकी वजह से है आज जो भी जहाँ भी जैसा भी है। और इसलिए Guruji का लख लख शुक्राना, हजार बार शुक्राना। अम, अब मुझे समझ आता है कि Guruji सिर्फ जिसको अपना बना लेते हैं उसे सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ देते हैं। संगत जी आप मानेंगे नहीं, पर मतलब मैं हमेशा से बहुत स्पिरिचुअल इंसान रही हूँ, लेकिन Guruji के साथ कनेक्ट करने के बाद मैं बहुत हैप्पी भी हो गई हूँ। मतलब मुझे एक सोलेस मिल जाता है ना, जैसा लगता है कि नहीं मुझे अपना मेरे जो एक्चुअल पेरेंट हैं, जो मेरे एक्चुअल जन्मदाता हैं, मुझे वो मिल गए हैं, मुझे किसी का ज़रूरत नहीं। मुझे अपने आप में इतना पूरा कंप्लीट लगने लगा है संगत जी। तो फिर से आते संगत जी, तो अगस्त सितंबर में मैंने उन्हें देखा, उनके बारे में पता किया। फिर कोइंसिडेंटली मैं एक टैरो का रीडर आंटी से मिली। मेरे ज़िंदगी में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स चल रहे थे, मुझे किसी से कुछ जानना था और कोइंसिडेंटली मैंने गूगल किया और किसी से मिली। और देखिए Guruji का करिश्मा कि वो आंटी खुद Guruji की भक्त थी, उनकी संगत थी। और जैसे ही मुझे फ़ोन पे ये पता चला, मैंने आंटी से उनके बारे में पूछा। उन्होंने मुझे मंत्र बताया, उन्होंने मुझे बोला Guruji टेलीपैथी करते हैं, Guruji बहुत अच्छे हैं ऐसा, Guruji अगर आप उनके शिष्य बन जाएंगे, अगर आपने Guruji को अपने दिल से मान लिया है, Guruji आपको ज़रूर अपने पास मतलब अपने साथ रखेंगे। थोड़ा तब डिफ़िकल्ट था संगत जी मानना, क्योंकि हम तो नादान थे। मैं सोचते थे ऐसे कैसे Guruji अपने साथ रखेंगे, अब मेरा उनसे कुछ मतलब आप लोग तो पुराने हो गए हैं, मैं तो नहीं रहूँगी, तो पता नहीं, बहुत सारे ifs and buts and questions थे संगत जी। हालांकि वो बात उधर ही ख़त्म हो गई। और ये um, मेरे लाइफ में बहुत अप्स एंड डाउन्स आए अराउंड अक्टूबर नवंबर दिसंबर सब चले गया। पर समहाउ जनवरी फरवरी में फिर से वो मेरी सीनियर ने Guruji का सत्संग डाला अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पे, और मुझे लगा यार मुझे अब इससे पूछ ही लेना चाहिए। तो मैंने उन्हें मैसेज किए संगत जी बड़े बड़े, और मैंने अपने मन में सोचा अगर Guruji चाहेंगे कि मैं उनकी शरण में आऊँ तो Guruji ज़रूर मुझे रिप्लाई करवा देंगे। हालांकि वो भी बहुत बिजी हैं आजकल, तो उन्होंने रीड करके रिप्लाई नहीं दिया संगत जी। मैंने फिर से मैसेज किया, फिर से उन्होंने रिप्लाई नहीं दिया। तो मैंने सोचा ये Guruji ने जो सोचा है, उन्होंने जो सोचा है उनके हिसाब से चलते हैं, अब कोई बात नहीं, अब कोई है नहीं, कोई रास्ता नहीं है, रहने देते हैं। फिर संगत जी कोइंसिडेंटली ये हुआ कि वो जो टैरो रीडिंग का रीडर आंटी थी, उन्होंने भी अपना व्हाट्सएप स्टेटस डाला। तो ये तीन दिन के दरमियान ये चीज़ हुई और मैंने आंटी से पूछा और उन्होंने मुझे बोला बेटा जी आप बिल्कुल टेंशन नहीं लें, ऐसा नहीं है, Guruji तो चाहते हैं कि सब उनसे कनेक्ट हों, आप Guruji के स्वरूप से बातें करें, आप Guruji का मंत्र जाप करें, आप बस Guruji को अपना पूरा समर्पण करें, आप देखिएगा। संगत जी मैंने अपने आप पूरा समर्पण कर दिया Guruji को। मुझे बहुत इंक्लिनेशन हुआ उनकी तरफ। मैंने अमेज़न से Guruji का स्वरूप ऑर्डर कर दिया और वो सब अपने आप होता गया संगत जी। मेरे घर में या मेरे आसपास के लोगों में बहुत कम लोग Guruji को जानते हैं। तो जब स्वरूप आया मुझे डर था कि सब मुझसे पूछेंगे, हालांकि मेरे पेरेंट्स बहुत ओपन हैं, उन्होंने मुझसे ये नहीं पूछा, मेरी मम्मा ने बस पूछा बेटा ये कौन है। मैंने बोला मम्मा ये Guruji हैं, मुझे खुद इनके तरफ बहुत इंक्लिनेशन हुआ है, मैंने अपने दिल से बहुत मान चुकी हूँ।
ऐसे करके मैंने एक्सप्लेन किया और वो भी बहुत अच्छे से समझ गए संगत जी। उसका भी बहुत बहुत शुक्राना, सिर्फ Guruji को शुक्राना हर चीज़ के लिए। फिर संगत जी क्या हुआ, Guruji का स्वरूप आ गया। मैंने Guruji से बात करना चालू किया धीरे धीरे। मेरे जितने इफ्स बट्स एंड क्वेश्चंस थे Guruji ने आंसर करते चले गए, कभी कोई वीडियो के थ्रू, कभी किसी के व्हाट्सएप स्टेटस के थ्रू, कभी किसी के आ, आ, भेजे हुए वीडियो के थ्रू। फिर संगत जी मुझे अंदर से लगा नहीं, मुझे Guruji का सत्संग अटेंड करना है। तो सत्संग अटेंड करने के लिए क्या करेंगे, मैंने सोचा कि आ, मैं मैंने मंदिर के जो Guruji का बड़े मंदिर है मेन आईडी पे मेल कर दिया संगत जी। उन्होंने मुझसे कनेक्ट कर दिया आसपास वाले लोगों से, और वो अंकल आंटी लोग भी इतने अच्छे थे संगत जी, उन्होंने मुझे ग्रुप में ऐड कर दिया। मैं क्वेश्चन पूछती थी, मुझे आंसर मिल जाता था ग्रुप में। Guruji की टेलीपैथी ऐसी होती थी संगत जी, उनका हमेशा बहुत आशीर्वाद हुआ। और मेरा तो मतलब कितना सा कनेक्शन है संगत जी, एक दो महीने का, पर मुझे ये समझ आ गया जो Guruji बोलते थे कोई पुराना नहीं कोई नया नहीं, सारी संगत एक जैसी है गुरु के लिए। और उनकी एक एक वर्डिंग मुझे अब गूंजने लग गई और मुझे समझ आने लग गई संगत जी। अब इसके बाद क्या हुआ संगत जी, मुझे लगता था चलो मेरे पास Guruji का स्वरूप तो है ऐसे फोटो फ्रेम जैसा, लेकिन मुझे तो ब्रेसलेट चाहिए जो मेरे पास हमेशा रहे। तो संगत जी मैंने सोचा मैं ब्रेसलेट ऑर्डर करूंगी। तब तक मैं इंस्टाग्राम पे वो जो ग्रुप जिसमें मैं ऐड हुई थी उनमें Guruji के बारे में पढ़ती रहती थी और जानती रहती थी और Guruji से बात करती रहती थी। जैसे जैसे मैं Guruji से बात करती रहती थी संगत जी, मुझे आंसर्स मिलते रहते थे। तो एक बार मैंने Guruji ऐसी फोटोज देख रही थी Guruji की, मैं सोच रही थी Guruji आप लिलियाक कलर में पेस्टल में कितने सुंदर लग रहे हैं Guruji, काश मेरा भी कोई फंक्शन हो मैं आपको यही कलर में देखना चाहूंगी Guruji. और वो फोटो मतलब हम नॉर्मली स्वरूप में देखते हैं तो बड़ी रेयर पोशाक थी Guruji की वो। मैंने एक बार बस ऐसे ही मन में ये सोचा और हो गया संगत जी। फिर मैंने ब्रेसलेट ऑर्डर कर लिया वाइट वाला। आप मानेंगे नहीं संगत जी, मेरे मन में था कि काश मेरे पास Guruji के चरण हो, और वो फोटो मुझे अच्छी लगी थी वो पोशाक में Guruji की। जब मेरे पास ये ब्रेसलेट आया उसमें लिखा भी नहीं था संगत जी, उसके साथ वो फोटो और चरण का फोटो और पोशाक जिसमें लीलियाक कलर का Guruji वो पोशाक पहने हुए थे, वो Guruji के फोटो स्वरूप, वो दोनों आए संगत जी। और मैं इतना शौक थी, ये तो Guruji का इशारा ही हो सकता है, ये क्या है बताइए। शुक्राना Guruji का, बहुत बहुत शुक्राना संगत जी। ये सिर्फ Guruji का इशारा था कि मेरी फेवरेट जो उनकी फोटो थी वो मेरे पास आ भेज दी Guruji ने। फिर संगत जी मेरे सारे अनसर्टेनिटी के क्वेश्चंस और आंसर्स और मैं लाइफ में जितना कंफ्यूज थी Guruji उसको हल्का करते गए करते गए करते गए। फिर संगत जी मेरे इधर मैं दस साल से Guruji को मानती थी, मतलब भगवान जैसे ही मैं बहुत मानती थी। मेरे पेरेंट्स ने मुझे उनसे जोड़ा था, हमारे फैमिली मतलब हमारी फैमिली भी काफ़ी मानती थी। तो संगत जी मुझे बड़ा गिल्ट लगता था कि उन्होंने दस साल से मेरा ध्यान रखा, अब मैं कैसे मतलब उनसे दूर हो जाऊं और क्या सोच के उनसे दूर हो जाऊं संगत जी।
और मैं हमेशा से गणेश जी की बहुत बड़ी भक्त रही हूँ। मैंने कभी शिव भगवान का भक्त अपने आप को होते हुए देखा ही नहीं संगत जी। तो मुझे बड़ा वियर्ड लगता था और मैं कभी-कभी गिल्टी महसूस करती थी, हालांकि मैं भी नादान हूँ। तो मेरे को लगता था यार ऐसे कैसे दो Guruji नहीं हो सकते, क्या करेंगे, कैसे किससे क्या पूछूं। आप मानेंगे नहीं संगत जी, इधर मेरे ये अनसर्टेनिटी जवाब सवाल चल रहे थे। एक दिन रात को नेक्स्ट डे Guruji ने वचन में और ग्रुप में अपना मैसेज भेजकर मुझे बता दिया कि सब में मैं हूँ, मैं हूँ। महापुरुषों के औहदे होते हैं और उनमें जो सबसे बड़ा है वो मैं हूँ, बाकी सब लोग तुम्हें गाइड करने के लिए। शुक्राना Guruji का, बहुत बहुत शुक्राना Guruji का। Guruji मेरा हर आंसर देते चले गए संगत जी। मेरा एग्ज़ाम का रिजल्ट आ रहा था संगत जी, मुझे बड़ा डर था, पर मैंने Guruji की स्वरूप के आगे मेरा लैपटॉप रखा और मैंने सोचा ठीक है Guruji जैसा चाहेंगे वैसा मैं करूँगी, क्योंकि मैंने बाहर का एग्ज़ाम देना था संगत जी और उसका रिजल्ट आ रहा था और इंडिया का जो पीजी एग्ज़ाम था वो बाकी था। फिर संगत जी Guruji का जो था, Guruji ने मुझे उस एग्ज़ाम में पास भी कराया संगत जी और अपने सारे रास्ते एकदम से खोल दिए। उस एग्ज़ाम का जो नेक्स्ट स्टेप है उसका डेट मिलना बड़ा मुश्किल था संगत जी, मुझे ऐसे ही मिल गया, मुझे पता भी नहीं चला कैसे बुकिंग हो गया। बहुत बहुत शुक्राना Guruji का, बहुत बहुत शुक्राना संगत जी। और संगत जी मेरे घर में एक सर्वेंट हैं, वो काम करते हैं, हालांकि वो मेरी दीदी जैसे ही हैं, मैं हमेशा से उन्हें दीदी बोलती हूँ, अपनी बड़ी बहन मानती हूँ। संगत जी वो अ, कहीं जा रहे थे, वो किसी को मानते हैं, तो वो उनके पास गए, उन्होंने मेरे लिए कोई क्वेश्चन पूछा। आप मानेंगे नहीं संगत जी, उन्होंने बोला कि वो जिस शिव को मानती है ना, मैं उससे बड़ा बड़ी नहीं हूँ, उससे बोलो उसका शिव उसके लिए बैठा है और वो जो चाहेगी वो होगा। अभी भी मुझे बोलने में भी संगत जी आंसू आ रहे हैं। मतलब Guruji ने इतना जल्दी मेरे को अपने, क्या बोलूँ संगत जी, सॉरी, मुझे अपने अपने बच्चा बना लिया संगत जी। उन्होंने अपनी शरण में इतना जल्दी ले लिया, मेरे सारे कष्ट इतने जल्दी जल्दी दूर हो गए, मुझे समझ भी नहीं आया कि कैसे Guruji ने मेरे लिए इतना आसान रास्ता क्रेव कर दिया। संगत जी मैं हमेशा से बड़े प्रैक्टिकल और थोड़ी नेगेटिव काइंड ऑफ इंसान थी, मतलब मैं डरती थी हमेशा भगवान से या अच्छा सोचने से। मैं सोचती थी यार मैं जो सोचती हूँ उसका उल्टा हो जाता है। और ये अब 25 साल की बात हो गई संगत जी, मैंने कई बार थेरेपीज भी सोची, कुछ ट्राई भी किया, पर कभी कुछ ठीक नहीं हुआ। पर आप मानेंगे नहीं संगत जी, जैसे मैं Guruji के शरण में आई, Guruji ने वो भी ठीक कर दिया।
अपने आप मेरे में बहुत पॉजिटिविटी आ गई, मुझसे नेगेटिविटी दूर हो गई। मैं नेगेटिव सोचती भी नहीं हूँ अब। मैं जो सोचती हूँ, मैं सोचती हूँ मेरे पास मेरे Guruji हैं और वो जो करेंगे जैसा करेंगे अच्छा करेंगे। संगत जी, ना मुझे किसी चीज़ का डर रहता है, ना मुझे किसी चीज़ से अनसर्टनिटी रहती है। मुझे अल्टीमेटली पता हो रहा है कि गुरु के चरण में होने से जो सुख मिलता है आपको, जो हैप्पीनेस मिलती है, वो अनडिनाइबल है संगत जी। मतलब हम तो सोच भी नहीं सकते कि वो हैप्पीनेस कैसी है। आ, आ, हम सिर्फ एक्सपीरियंस कर सकते हैं और मुझे लगता है इससे भी हज़ार बारी अच्छी होगी। तो संगत जी, इनिशियल डेज में जब मैंने Guruji को पहचानने के लिए मन बनाया, मैं ऑनलाइन Guruji के सत्संग सुनते रहती थी और मैं सोचती थी मुझे भी सत्संग करना है, मुझे भी सत्संग करना है, पर मेरे आसपास कोई है नहीं, मैं किसे करूँगी, किसे बताऊँगी। संगत जी, एक दिन मैं ऐसे ही सोच रही थी और मेरी बड़ी मम्मी का फ़ोन आया। उन्होंने मुझे बोला, अरे तू उन Guruji को मानती है ना, मुझे उनके बारे में कुछ बता। संगत जी, आप मानेंगे नहीं, हमने रात में तीन साढ़े तीन घंटे सिर्फ मेरे और Guruji के बारे में बात करी, मतलब सिर्फ Guruji के बारे में और मेरे एक्सपीरियंसेस विद Guruji के बारे में बात करी। और मैंने उन्हें बताया कि कैसे मुझे बड़े मंदिर जाने का बड़ा मन है। इनफैक्ट आप मानेंगे नहीं, मेरी मम्मी मुझे बोलती हैं कि बेटा मुझे इंस्टाग्राम न्यूज़ फीड पे हमेशा Guruji की फ़ोटोज़ दिखते रहते हैं, उनका स्वरूप दिखते रहता है। मेरी मम्मी ने अपने आप Guruji को मंत्र याद कर लिया है और वो मैं Guruji का जैसी मेहर और उनकी जैसी इच्छा, हमारा मन है कि अब हम जल्दी से जल्दी बड़े मंदिर जाएं। और Guruji इतना इशारा देते हैं संगत जी, इतना आपको अपने पास इतना प्रोटेक्टेड रखते हैं, इतनी पॉजिटिविटी देते हैं। मैंने ऐसा कहीं नहीं देखा संगत जी, मैंने ऐसा कभी फील नहीं किया। हालांकि मैं बचपन से अभी तक बहुत स्पिरिचुअल हूँ, लेकिन जो सोलेस, जो हैप्पीनेस मुझे Guruji के चरणों में मिला वो अनडिनाइबल है संगत जी, बिल्कुल अनडिनाइबल है। और उसके लिए Guruji का कोटि कोटि शुक्राना, लख लख शुक्राना Guruji. Thank you Guruji, बहुत बहुत thank you Guruji, thank you Guruji. तो अम, मैं यही बताना चाह रही थी संगत जी कि कोई छोटा कोई बड़ा नहीं, आप Guruji के स्वरूप से बातें कीजिए, आप Guruji से टेलीपैथी कीजिए। अगर आप मेरी तरह नई संगत हैं, आप मानेंगे नहीं, आपको Guruji इतना बारी इतनी चीज़ें सुनाएंगे, दिखाएंगे, आप अपने आप Guruji से कनेक्ट हो जाएंगे संगत जी। एंड कमिंग टू, मैंने जैसे ही मेरी बड़ी मम्मी को बताया, वो तीन घंटे हमारा हुआ, मेरे को रियलाइज़ हुआ कि रात में ही सही तीन घंटे जैसे नॉर्मल बात करते करते ही हमने सिर्फ Guruji के बारे में बात करी और मेरा अपने आप Guruji का सत्संग हो गया, जो मेरा इतने दिन से बड़ा मन था करने का। एक इंसान को भी अपने गुरु की महिमा बताना सत्संग है, Guruji कहते थे, तो मेरा सत्संग हो गया। Guruji का लख लख शुक्राना Guruji, thank you Guruji, बहुत बहुत thank you Guruji. संगत जी, अब आपसे इजाज़त लेती हूँ। Guruji के ऐसे ही हमेशा उनकी कृपा बरसती रहे, हम सब पर बरसती रहे और हम सब हमेशा उनके बच्चे हों। हमारा विश्वास अटूट हो उन पर, कभी डगमगाए ना। संगत जी, आप Guruji को सरेंडर करके देखिए और आप फिर Guruji के चमत्कार देखिए। संगत जी, miracles do happen and I have seen them happening with me. After Guruji's entered my life, it has changed 360 degrees, 360 degrees absolutely. Sangat ji, बहुत बहुत शुक्राना आप सभी का।
ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲਿਖ ਦੇ ਸੇਵਾ ਗੁਰਾਂ ਦੀ, ਸੇਵਾ ਸੰਤਾਂ ਦੀ। ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲਿਖ ਦੇ ਸੇਵਾ ਗੁਰਾਂ ਦੀ, ਸੇਵਾ ਸੰਤਾਂ ਦੀ। ਸੇਵਾ ਕਰਦੀ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਥੱਕਾਂ, ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਅੱਕਾਂ, ਕਿ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਲਿਖ ਲਿਖ ਦੇ।